तो ये रसम वड़ा की रेसिपी है तो साउथ से लेकिन पूरी इंडिया में फेमस है एक बार अगर आपने इसे बना लिया आना तो आपके हमेशा कोशिश रहेगी कि हर वीकेंड पर ये बने ये इतना जादा सौफ्ट और टेस्टी होता है तो काफी पहले पडोस में रहने वाले एक साउथ इंडिन फैमिली से ये रसम की रेसिपी मैंने सीखी थी जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि दोस्तो रसम कई तरीके की बनती है कुछ रसम जो है सिर्फ और सिर्फ टामाटर से बनते हैं और कुछ में दाल भी डलते है तो वीडियो को स्टेप बे स्टेप देखते जाए इस किप बिलकुल भी मत करिएगा साथ ही आप मुझे कहां से देख रहे हैं ये जरूर बताईएगा ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ सबसे पहले मिक्सी के जार में एक मेडियम साइज का कटा हुआ प्याज पात से छे लेसन की कलियां एक इंच अद्रक का टुकड़ा दो से तिन हरी मिर्च आठ से दस काली मिर्च के दाने हाफटी स्पुंजीरा और थोड़े से करी पत्ते मेरे पास सूखे करी पत्ते थे मैंने वही डाले हैं आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश ही डाले इन सब को मिला कर हमें अच्छे से पीस लेना है और इसे एक कटोरी में निकाल करके रख लेना है इसके बाद मैंने यहां पर लिये हैं दो टमाटर जिसमें से एक जो है थोड़ा बड़े साइज का और एक छोटे साइज का है तो इन दोनों को पहले तो बीच से हम कट कर लेंगे और इसकी जो उपर का भाग है उससे निकाल कर अलग कर देंगे उसके बाद हम इस टमाटर को कट्दुकस कर लेंगे तो आप चाहें तो इन टमाटरों को मिक्सी में डाल करके पीस भी सकती है लेकिन अगर ऐसे कद्दुकस करके बनाएंगे न तो यह ज्यादा टेस्टी लगती है अगर मिक्सी के जार में आप इसे पीछ देंगे न तो यह बिल्कुल गाड़ी ग्रेवी की तरह बन जाती है और पता नहीं चलता कि यह रसम है तो यहां पर यह दिखे टेमाटर मैंने ग जो प्यूरी मैंने बनाई है इसमें डाल दिया है चलिए अब हम आगी का प्रोसेस करते हैं यहां पर कड़ाई में मैंने थोड़ा सा ओल डाल दिया है हलका गरम होने पर मैंने यहां पर राई डाल दिया थोड़ी सी और थोड़ी सी ही मैंने डाली है हींग तो जैसे ही हमार तो आप फ्रेश ही डालीए एक सूखी लाल मिर्च मैंने यहाँ पर काटके डाल दिया है आप तीखा अपने पसंद के अनुज़ार कम ज्यादा डाल सकते हैं क्योंकि मैंने मसाले पीशे हैं उसमें भी हरी मिर्च डाला है तो इसलिए मैंने इसमें कम ही डाला है इन सब को मिल और आज टमकेक हम दोने पास थोड़ा कर लेना है उसके बाद उसके बाद मद्यमाज पर एक से तक देड़ मिनट तक सकर्ट क्योंकि हमने इसमें प्याज भी डाला है लेसन भी डाला है तो उसका कच्छापन निकल जाना चाहिए तो यह देखिए हमारे मसाले जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं अब इस समय हम इसमें डाल देंगे हमने जो टमाटर और इमली का जो पल्प मिला करके रखा था ना इसके डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा और पानी भी डाल देंगे और डाल करके थोड़ा सा चला लेंगे साइड में जो भी हमारे मसाले है उसे बीच में कर लेंगे इसकी बाद कुछ सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर तो यहाँ पर थोड़ा सा तीखा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने दोनों ही डाला है और थोड़ा सा धनिया पाउडर भी इसमें डाला है डाल कर चला लेना है हमें अच्छे से और थोड़ी देर जो है बॉयल होने के लिए छोड़ देना है ताकि टामाटर जो है वो अच्छे से पक जाए जब अच्छे से इसमें बॉयल आने लग जाए तब हम इसमें डाल देंगे सांबर मसाला थोड़ी देर चलाते हुए इसे और पका लेंगे और जब अच्छे से हमें लगने लग जाए कि टमाटर जो है हमारा वो पक चुका है तब हम इसमें डाल देंगे हमारे पास पका हुआ अरहर दाल मैंने बना के रखा था जिसमें सिर्फ हल्दी और नमक डाला था इसे हम डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं डाला है मैंने छोटी कटोरी से एक कटोरी डाल मेरे पास रखी हुई थी जिसे मैंने इसमें डाला है डाल कर अच्छे से चला देंगे और डाल देंगे स्वात के नुसार नमक और थोड़ा सा और पानी क्योंकि आप सभी को पता है कि रसम यहाँ पर रात में दाल जो डाला था उड़की दाल भीगने के लिए उसे मैंने द्धो करके मकसी के जार में डाल ढुकर करके में डाल कर बीना पानी कही पहले बनिया और गरी मिर्च दिया भीड़े में अधरो पानी इसमूरा भी पोर पानë won नहीं डाला हो तोड़िया ह मैंने स्वाद के नमक और इसे अच्छे से फेट लिया है इतना फेटा है कि यह पानी के उपर आ जाए जब इसके पकोड़े हम पानी में डाले तो पानी के ऊपर आ जाए यह दिखे हमारा रसम भी रेडी हो चुका है उपर से मैंने डाल दिया है हरी धन्या बहुत ही अच्छ अपनी मर्दी से जैसा भी चाहे जाए बनासकते है मतलब जैसे मैंने पकोड़े की साइ्ज के बनाई है आप बड़े साइज की बना सकते है यह वड़े जो नौर्मली बनाते आ आप उस तरीके से भी बना सकते है तो यहां पर मद्यम आज पर यह मैंने देखिए क्रिस्प होने तक इसे तल लिया है और अब मैं सारे निकाल लूँगी और निकालने के बाद यह सीधा जाएगा हमारे रसम के उपर तो जैसे ही हम इसे डालेंगे न यह रसम को पूरा अच्छे से अब्जॉब कर लेगा एकदम सॉफ्ट तो होई जाता है दोस्तों खाने में बहुत टेस्टी मतलब एक प्रॉपर मील की तरह हो जाता है यह तो आप भी मेरे तरीके से एक बार रसम वड़ा की रेसिपी जरूर बनाईए चैनल पर अगर नए है तो सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के बीच इसे शेयर जरूर करिए मिलती हूँ अगली वीडियो में टेक कियर एंड बाई बाई